Electric field, ठीक है। क्या होता है Electric Field, है ना, क्या होता है Electric Field? मान लो यहां एक चार्ज प्लस क्यू है, ठीक है, यहां क्या, यहां पे मान लो कोई चार्ज प्लस क्यू है, ठीक है, यहीं से फील्ड लेते हैं, एक चार्ज प्लस क्यू है, और यहां पास में एक, एक चार्ज आया, ठीक है, ये चूहे जैसा चार्ज है। कैसा चार्ज है? चूहे जैसा। चूहे के ऊपर एक्सपेरिमेंट करते हैं ना, चूहों के ऊपर, वैसे ये चूहा वाला चार्ज है, ये आया। जैसे ही ये चार्ज इस चार्ज के पास आया, ये भी पॉजिटिव है, ठीक है, क्यू नॉट, क्यू नॉट, ये चार्ज जैसे ही इस चार्ज के आसपास कहीं दिखा, इसने इसके ऊपर एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगा के कहा चलो उधर भागो, है ना, ऐसे एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगे कि नहीं, चलो उधर भागो। अच्छा, ये फोर्स इसने इस पे क्यों लगाई? अच्छा एक बात सोचो, अगर मैं यहां पे खड़ा हो जाऊं और ये चार्ज छुप जाए, ठीक है, ये क्यू वाला चार्ज छुप जाए, ये मेरा हाइट बहुत छोटा है क्या, ये चार्ज मैंने छुपा दिया, अभी भी क्या इस पे फोर्स लगेगी कि नहीं लगेगी, है ना, इस चार्ज के दिखने और ना दिखने से तो मतलब है नहीं, फोर्स तो लगेगी। तो मान लो अगर ये चार्ज छुप जाए तब भी इस पे फोर्स लगे तो इसे क्या लगेगा, हम पे फोर्स कौन लगा रहा है? तो हम बोलते हैं कि ये चार्ज अपने अगल बगल एक फील्ड बनाता है, एक फील्ड बनाता है। उस फील्ड में जब भी कोई चूहा वाला चार्ज या जब भी कोई बाहरी चार्ज आता है, इसको हम बोलते हैं टेस्ट चार्ज, इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं ना, हमने बोला इस चार्ज ने अपने अगल बगल एक फील्ड बनाई और उस फील्ड में जब भी कोई एक चार्ज आता है तो वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को एक्सपीरियंस करता है। बात समझ में आया? जो पूरा प्रोसेस था उसको दो पार्ट में तोड़ दिया। अभी तक हम बोल रहे थे दो चार्ज के बीच में फोर्स है, अब हम कह रहे हैं नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है, ये चार्ज अपने अगल बगल एक फील्ड बना के रखा है और इस फील्ड में जैसे ही कोई चार्ज आता है तो उसके ऊपर फोर्स लगता है। समझ में आ रहा है? यानी यहां से जो फील्ड है वो हर तरफ बिखर रही है, हर तरफ। यहां पे क्यू नॉट रखते तो उस पे फोर्स ऐसे लगती, यहां पे क्यू नॉट रखते तो उस पे फोर्स ऐसे लगती हर तरफ, है ना। पॉजिटिव चार्ज के लिए हम बोलते हैं कि जो Electric Field है वो रेडियली आउटवर्ड्स है। कैसी है? रेडियली आउटवर्ड्स है। अभी आगे पढ़ेंगे Electric Field लाइंस, आगे लेक्चर्स आएंगे, पर अभी देख लो पॉजिटिव चार्ज की जो फील्ड है वो रेडियली आउटवर्ड, ऐसे कुछ फील्ड टाइप की जा रही है, वैसे इमेजिनरी लाइंस बनाई है हमने, ऐसे थोड़ी ना स्पेस में चार्ज रखो अगल बगल लाइन दिखेगी या नहीं। तो यहां पे अगर कोई चार्ज क्यू नॉट आएगा तो उस पर इस तरफ फोर्स लगेगी, यहां पे कोई चार्ज क्यू नॉट आएगा तो इस पे फोर्स इधर, है ना, ऐसे भागेगा। तो हम बोलते हैं इसने एक फील्ड जनरेट करके रखी है in the space around itself, ठीक है। चार्ज ने क्या क्रिएट की है? Every charge creates an electric field in the space around itself. E vector मतलब Electric Field, आज से आदत डालो इसकी, E vector electric field vector, अपने अगल बगल के स्पेस में। अब इस क्यू नॉट ने क्या Electric Field नहीं जनरेट की? यहां तो लिखा है कि every charge creates an electric field in the space around itself, तो क्या क्यू नॉट Electric Field नहीं जनरेट करेगा? आंसर है नहीं करेगा। इसीलिए इसका नाम है टेस्ट चार्ज। चूहे जितना चार्ज है, कैसा चार्ज है ये? चूहा। चूहा तो तुम पकड़ के खा लेते हो, तुम्हारी तो आदत है चूहा खाने की, तो चार्ज को खा मत जाना, ठीक है, छोड़ दो इसको। ये चूहा है, बहुत ही स्मॉल, वेरी वेरी स्मॉल, अरे बहुत ही छोटा चार्ज है। ये इतना छोटा चार्ज है कि इसके पास फील्ड वील्ड बनाने की क्षमता नहीं है, इसको सिर्फ एक्सपेरिमेंट के लिए यूज किया जाता है, ठीक है, ऐसे ही डिजाइन किया गया है, थ्योरेटिकल कंसेप्ट है, है ना, ऐसे ही एक थ्योरी में कंसेप्ट है, ऐसा कुछ होता नहीं। तो टेस्ट चार्ज एक चार्ज इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करते हैं, अदरवाइज इसको छोड़ के दुनिया का जो भी चार्ज है वो अपने अगल बगल एक फील्ड बना लेता है, उस फील्ड में जैसे ही कोई चार्ज आता है तो उसके ऊपर फोर्स लगती है। जिस तरह से मकड़ी होती है अपना वो जाल बिन लेती है ऐसे कच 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 कच, अब उसमें कोई मच्छर या उसमें कोई चीटा या उसमें कुछ भी आता है वो फंस जाता है, है ना। तो इसने अपना जाल बुन लिया है, अब इसमें जो भी चार्ज आएगा उसको ये पकड़ के आ, क्या कर रहा है, रिपेल कर देगा। जैसे नेगेटिव होता तो पकड़ के खींच भी लेता। देखो ऐसा नहीं है कि हमेशा रेडियली आउटवर्ड्स होगा, पॉजिटिव चार्ज के केस में बोल सकते हो इट इज रेडियली आउटवर्ड्स, आराम समझो। पॉजिटिव चार्ज के केस में जो Electric Field है इट इज रेडियली आउटवर्ड्स, पर अगर नेगेटिव चार्ज की बात करते, सोचो यहां क्यू नॉट रखते, क्यू नॉट हमेशा positive, test charge is always, अरे भैया फिजिक्स का कंसेप्ट है, मान लो इसके ऊपर फोर्स इधर, अगर क्यू नॉट यहां रखूंगा तो इसके ऊपर फोर्स यहां, और यहां रखूंगा तो फोर्स यहां, और यहां रखूंगा तो क्यू नॉट पे फोर्स यहां है या नहीं? तो यानी माइनस क्यू की जो फील्ड है वो रेडियली इनवर्ड्स है। फील्ड ये भी बना रहा है, फील्ड ये भी बना रहा है, बट नेगेटिव चार्ज की जो फील्ड होती है वो रेडियली इनवर्ड्स होती है, वो रेडियली इनवर्ड्स होती है। इसको इस तरह भी समझ सकते हो कि पॉजिटिव चार्ज की जो Electric Field होती है, पॉजिटिव चार्ज की जो Electric Field होती है it is away from the charge. इसकी जो Electric Field होती है, इसकी जो Electric Field होती है it is away from plus Q, इससे दूर जाती है, कचक कचक। और नेगेटिव चार्ज की जो Electric Field होती है it is towards minus Q, towards the charge. तो ये थोड़ा सा एक डिफरेंस है डायरेक्शन में, बाकी कहानी वानी सबसे करना इनको भी यही है, टेस्ट चार्ज को पकड़ के अपनी तरफ खींच लेंगे, ये टेस्ट चार्ज को रिपेल कर देंगे।
थोड़ा सा डिफरेंस है। तो हमने एक नया कंसेप्ट बना लिया Electric Field. सब मनगढ़ंत कहानियां हैं यार, मतलब इसे इमेजिनरी ऐसी सोच लिया कि फोर्स क्यों लग रही है, हमने कहा एक फील्ड बनाया होगा। सब कहानी है कि फील्ड बनाया होगा। एक, एक पॉजिटिव चार्ज कैसी फील्ड बना रहा है, रेडियली आउटवर्ड की, नेगेटिव चार्ज कैसी बना रहा है, रेडियली इनवर्ड्स की। यहां तक बात क्लियर हो गई, नोट कर लें। अच्छा, क्या याद रखना है कि टेस्ट चार्ज चूहा है बहुत छोटा, इसकी खुद की कोई फील्ड नहीं होती भाई। इस मतलब क्या बताएं, इसको तो जाना चाहिए मेरे ख्याल से ह्यूमन राइट्स कमीशन के पास, नहीं इनका तो चार्ज राइट्स कमीशन होगा ना, कि it does not create any field, ठीक है। अरे भैया इसके साथ बहुत बुरा हो रहा है, सिर्फ इसको इस्तेमाल कर रहे हैं इन लोग टेस्ट चार्ज की तरह, ठीक है। ऐसा भी कई किताब में लिखा होता है limit Q naught tends to zero, सबका मतलब यही कि बहुत छोटा चार्ज है, एक्सपेरिमेंट के लिए यूज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। यहां तक नोट कर लें। ये Electric Field का फील था कि अगल बगल जनरेट होती है चार्ज के, पॉजिटिव से अवे, नेगेटिव के टुवर्ड्स। कैसे पता चलता है? क्यू नॉट को रख लो, अगर क्यू नॉट दूर भाग रहा है तो Electric Field ऐसे, क्यू नॉट इधर भाग रहा है तो Electric Field ऐसे, क्यू नॉट जिधर भागेगा Electric Field वही होगी, क्यू नॉट जिधर भागेगा Electric Field वही होगी। Electric field is a vector concept, vector concept. अच्छा, क्यू नॉट मान लो दूर जाएगा गया कि चलो हम तुमसे दूर चले जाते हैं, अब तो हम पे फोर्स नहीं लगेगी, अब तो तुम दूर हो गए। तो देखो ऐसे तो प्रैक्टिकली तो फोर्स कम हो जाएगी, पर जीरो नहीं होगी, कंसेप्ट के हिसाब से जीरो कभी नहीं होगी। Electric Field कहां तक जाएगी, प्लस क्यू की Electric Field कहां तक फैली है, तो ऐसे समझो ये अगल बगल ऐसे रेडिएट कर रहा है फील्ड, तो ये कहां तक जाएगी भाई, वेव्स की तरह सोचो, वेव्स की तरह ऐसे निकाल रहा है, तो ये कहां तक जाएगी, तो भैया इंफिनिटी तक जाएगी। यानी अगर क्यू नॉट बहुत दूर छुप भी गया तो प्लस क्यू उससे बोलेगा दिल से दूर जाओगे कैसे, हमें तुम भुलाओगे कैसे, हम वो खुशबू है जो हवाओं में रहते हैं, अपनी सांसों को तुम रोक पाओगे कैसे। वाह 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 सर क्या बात की, फिर से आप प्यार में डाल दोगे, अभी ट्वेल्थ स्टार्ट हुआ है, पढ़ना दो सर। तो मैं ये कह रहा हूं कि this field, electric field extends till infinity. इन चार्जेस की Electric Field इन्फिनिटी तक होती है, बट कम हो जाती है डेफिनेटली, जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता है फील्ड डिक्रीज करती है। सच्ची बात है, धीमे धीमे उसका इफेक्ट कम हो जाता है। मकड़ी भी अपने अगल बगल ही ज्यादा जाल बनाती है, कितनी दूर जाके बनाएगी। मजा आ गया, क्लियर हो गया, समझ में आ गया क्या आंसर, क्या ही कंसेप्ट मिल गया आज तो Electric Field. अब समझ में आ रहा है कि कूलम्स लॉ क्या था, पहले ये फील्ड बनाता है फिर ये इसको रिपेल करता है, पहले ये फील्ड बनाता है फिर इसको अट्रैक्ट करता है।